Good morning student. आज हम फिफ्थ स्टैंडर्ड में लेसन थ्री रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में पढ़ेंगे। Today we will read about Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore was a great poet. Rabindranath Tagore एक ग्रेट मैंने महान, पोएट मैंने कवि, आर्टिस्ट आर्टिस्ट मैंने कलाकार, राइटर मैंने लेखक एंड कंपोज़र मैंने रचनाकार। Rabindranath Tagore was a great poet, एक महान कवि, कलाकार, राइटर, लेखक और एक रचनाकार जो संगीत की रचना करता थे। इनका जन्म सात मई 1861, सेवन मई 1861 को कोलकाता में हुआ था। रविंद्रनाथ टैगोर जो थे वो पढ़ाई में अच्छे नहीं थे, उनका ध्यान पढ़ाई में नहीं था। जब उनके अध्यापक उन्हें शिक्षा प्रदान करते थे तो वो खिड़की से बाहर प्रकृति को निहारते रहते थे। प्रकृति जो थी वो उनको काफ़ी अट्रैक्ट करती थी। उनका एक सहपाठी था जिसका नाम ईश्वर था, वो उन्हें रामायण या मिस्टीरियस रहस्यमयी कहानियाँ सुनाया करता था प्रकृति की। उनके माता-पिता उसके बारे में काफ़ी चिंतित थे, लेकिन उसने जब आठ साल की उम्र में अपनी पहली कविता लिखी तो उनके माता-पिता को उन पर काफ़ी गर्व हुआ। एट सेवनटीन, सत्रह साल की उम्र में उन्हें इंग्लैंड उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए, हायर स्टडीज़ मैंने उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड भेज दिया। ही रिटर्न होम, जब वो वापस आए तो उन्होंने लिखना और एक्ट करना शुरू कर दिया। इन 1883, 1883 में रविंद्रनाथ टैगोर की शादी मृणालिनी से हुई। एक दिन उसके पिता ने कहा कि अब तुम्हारा परिवार बन गया है, अब तुम कुशिता जो बांग्लादेश में है अब वहाँ का कार्यभार संभालो। रविंद्रनाथ टैगोर और उसकी पत्नी ने वहाँ पर एक स्कूल खोलने का निश्चय किया। उस उन्होंने ये निश्चय किया कि इस स्कूल के अंदर, जिसे शांति निकेतन के आज शांति निकेतन के नाम से प्रसिद्ध है वो स्कूल, उस स्कूल में शिक्षा जो है वो अलग प्रकार से दी जाएगी। प्रकृति के अंदर शिक्षा प्रदान की जाती थी वहाँ पर, चार दीवारों में नहीं। बच्चे जो हैं वो प्रकृति में बैठकर क्लासें ओपन खुली हवा में पेड़ों के नीचे बैठकर शिक्षा प्राप्त करते थे। But Rabindranath was still not satisfied. Rabindranath इस बात से संतुष्ट नहीं हुए, वो भारत के लिए कुछ और भी करना चाहते थे।
यही कारण था कि जब 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ तो उन्होंने इसको गहराई से सोचा। उन्होंने बहुत से अपने स्पीच मैंने भाषण दिए और गाने लिखे। भारत, उनका एक गाना जना गना मना भारत में नेशनल एंथम के रूप में स्वीकार किया गया। गुरु रविंद्रनाथ टैगोर को उन्होंने एक पुस्तक लिखी गीतांजलि, जिसके लिए उन्हें नोबल पुरस्कार से भी, साहित्य के नोबल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। इस महान दार्शनिक फिलोसोफर में दार्शनिक और राष्ट्रवादी की मृत्यु 1880 साल की उम्र में 8 अगस्त 1941 को हो गई। तो ये थे हमारे देश के महान रविंद्रनाथ टैगोर।